तो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग। तो दोस्तों अब हम लोग करने वाले हैं हमारा यूनिट थ्री का RISK AND UNCERTAINTY वाले चैप्टर के क्वेश्चंस को कवर। इस vedio में आप लोगों का ये चैप्टर का जो भी डर है या जो भी खौफ है सारा खत्म हो जाएगा। सो प्लीज़ vedio को अच्छे से एंड तक देखिएगा और अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में नोटिफिकेशन को ऑन ज़रूर कर लीजिएगा ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। सो, दोस्तों आज का हमारा क्वेश्चन क्या है, what is the role of risk and uncertainties in business decision. कि RISK और UNCERTAINTIES का बिजनेस के अंदर यानी कि बिजनेस के डिसीजंस के अंदर क्या रोल है और हमें इसकी UTILITY THEORY को इसके रिस्क अवर्जन की हेल्प से एक्सप्लेन करना है। मैं आपको हमेशा बताती हूँ कि क्वेश्चन को शुरू करने से पहले क्वेश्चन को समझना बहुत ज़रूरी है, पर बहुत सारे बच्चे इसको मिस कर देते हैं या कह सकते हैं सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ को वो भाव नहीं देते हैं, तो जिसकी वजह से वो एक्सप्लेनेशन के टाइम पे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं कि मेरे अब छः पेजों का क्वेश्चन है तो मेरे से तो दो भी नहीं फुलफिल हुए। तो इसी वजह से वो आप लोग एलेबरेट नहीं कर पाते हो क्वेश्चंस को, क्योंकि आप क्वेश्चन को अच्छे से समझ नहीं रहे हो क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। तो आपको अगर समझ आ जाएगा तो आप उसके अंदर बहुत कुछ लिख सकते हो। अभी इस क्वेश्चन में क्या लिख सकते हो मैं बता देती हूँ। पहले तो आप इस चैप्टर का मीनिंग बताओगे, देन आप लोग इसका रोल डिफाइन करोगे कि रोल क्या है RISK AND UNCERTAINTIES का बिजनेस डिसीजन के अंदर। देन हम लोग UTILITY THEORY की और रिस्क अवर्जन की दोनों में पहले तो हम बताएंगे कि क्या दोनों का क्या रोल है आपस में, ये दोनों थ्योरीज इस क्वेश्चन में क्यों पूछी जा रही हैं। देन हम लोग इन दोनों को इलेबरेट करके यानी कि अलग-अलग एक्सप्लेन कर सकते हैं। क्वेश्चन की जितनी आप लेंथ बढ़ाना चाहते हो बढ़ा सकते हो, हर एक टॉपिक के अंदर एग्जाम्पल्स ऐड कर सकते हो। अगर एग्जाम्पल्स मैं नहीं वीडियोस में बता रही तो आप खुद से उस टॉपिक का नाम लिख के गूगल करो, भाई एग्जाम्पल्स कितनी मिल जाएंगी एक टॉपिक के बारे में, खुद से बना दो। अपनी डे टू डे लाइफ में कितनी एग्जाम्पल्स होती हैं, तो कुछ भी आप लोग जनरेट कर सकते हो, बस आपको क्वेश्चन समझ आना चाहिए। मैं हर vedio में आपको बताती हूँ क्वेश्चन समझो, क्वेश्चन समझो, बट तो चलो अब क्वेश्चन में पहले हमने क्या लिखना है, role of risk and uncertainties in business के डिसीजन में क्या रोल है। फर्स्ट इसका मीनिंग लिख सकते हो आप लोग, मैं नहीं करवा रही हूँ, आप लोग लिख सकते हो इसका मीनिंग, ठीक है, क्योंकि vedio लंबी हो जाएगी। सो आई थोड़ा बहुत तो आइडिया होगा कि RISK और UNCERTAINTIES क्या होते हैं। RISK आपको पता है जो किसी भी चीज़ में RISK होता है, और UNCERTAINTIES क्या होती है कि हमें पता नहीं है फ्यूचर में क्या हो जाएगा, ठीक है। एक तो हमें पता है कि इस चीज़ का होना तय है, इसके बारे में RISK है, ठीक है। अगर हमने कोई रिस्की चीज़ ली है तो कभी ना कभी तो उसमें रिस्की है, पर UNCERTAINTIES क्या है कि कभी भी कुछ भी हो सकता है, हमें नहीं आइडिया। तो रोल क्या है, let's imagine you are playing a game.
Sometimes you know exactly what's going to happen, ठीक है, आपको सम, कई, कई बार पता होता है कि क्या होने वाला है, एग्जैक्टली क्या होगा, बट समटाइम्स यू डोंट। जब आपको नहीं पता कि अगले पल में क्या होगा वो होती है अनसर्टेनिटी, और जब आपको पता है कि ये होने वाला है आप फिर भी पंगे ले रहे हो तो उसको बोलते हैं रिस्क, ठीक है। आई होप क्लियर है। The that uncertainty is like risk in business. तो अनसर्टेनिटी क्या है कि जो बिजनेस में थोड़ा बहुत रिस्क नहीं होता, तो बस वही रिस्क को अनसर्टेनिटी भी बोल सकते हैं कि रिस्क है, कुछ भी अगले पल में कुछ भी हो सकता है, कभी भी गेम चेंज हो सकती है। हेयर्स वाई इट मैटर्स, तो यही चीज़ मैटर करती है। तो अब इसका रोल क्या है बिजनेस के डिसीजन के अंदर? सबसे first in decision making, imagine you have a lavender stand, you know that when it's sunny loads of people will buy lemons. तो आपको अब देखो आपके पास एक लेमन्स का स्टैंड है, तो आपको पता है जब मतलब, अ, धूप वाली, अ, टाइमिंग होगी या सन टाइमिंग होगी तो बहुत सारे लोग उसको बाय करेंगे। But what if it suddenly rains, but अगर क्या होगा एकदम से बारिश आ जाए तो ये एक रिस्क है। आपने जैसे कि लेमन्स की जैसे, अ, बोलते हैं ना नींबू पानी की रेड़ी या लेमन जूस की रेड़ी लगा ली, ठीक है, जस्ट एग्जांपल है, आपने लगाई नहीं है। तो अब आप सोचो आपने जहाँ पे लगाई, आपने सोचा कि यार चलो आज सारा दिन धूप लगेगी तो मेरी अच्छी खासी से-, सेल हो जाएगी, बट वहीं पे अगर सडनली मौसम चेंज हो गया और बारिश आ गई, so that's the risk. So business have to make decision even when they are not sure about everything. तो बिजनेस में क्या होता है कि हमें डिसीजन लेना पड़ता है, चाहे हम उस चीज़ को लेके श्योर नहीं है, हमें नहीं पता बारिश होगी कि नहीं होगी, दैट इज़ अनसर्टेनिटी। बारिश होगी कि नहीं होगी अनसर्टेन है, हमें नहीं पता, ठीक है, बट हम लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं। अंदाज़ा लगाने के बावजूद हम लोग थोड़ा सा रिस्क ले रहे हैं, जैसे कि बादल बने हुए हैं, ठीक है, अब बादल बने हुए हैं तो हमें ये आइडिया है कि बारिश हो भी सकती है, हो सकता है ना भी हो, तो ये है अनसर्टेनिटी। पर अगर हम लोग ये सोच ले कि होगी ही होगी और वो हुई नहीं, तो ये तो फिर अगले दिन हम लोग अफसोस करेंगे कि थोड़ा सा अगर रिस्क लेके मैं वो काम कर लेता, क्योंकि बारिश तो हुई नहीं, हो सकता था मेरी अच्छी खासी सेल हो जाती। तो that is depend on decision making. तो यही रोल है उसका पहला RISK AND UNCERTAINTIES का बिजनेस के अंदर कि आपको डिसीजन लेना पड़ेगा। You have to take decision. अगर आपको कुछ करना है तो first you have to decide to do that thing कि आपको वो चीज़ करनी है। देन सेकंड रोल क्या आएगा कि आपको उसको प्लान करना है। When you have plan a picnic you check the weather. जब आप पिकनिक का प्लान करते हो तो आप वेदर चेक करते हो, तो बिजनेस में भी आपको एडवांस में प्लानिंग करनी है ना। In business you try to predict what will happen, कि क्या क्या हो सकता है, बट समटाइम्स अनएक्सपेक्टेड थिंग्स भी हो जाती हैं। सो Business need to be ready for surprises. अब कुछ चीज़ें आपने एक्सपेक्ट करी कि ये ये होंगी, तो कुछ अनएक्सपेक्टेड भी होंगी। सब कुछ अकॉर्डिंग टू प्लान कभी भी लाइफ में नहीं चलता। सो बिजनेस में क्या है कि उसको हमेशा इस सरप्राइजेस के लिए रेडी रहना है। कभी भी ये नहीं कहना कि ये कहाँ से प्रकट हो गया, जो है वो है। सो, उसको एक्सेप्ट करें और उसको सोल्यूशन की तरफ ध्यान दें, ना कि प्रॉब्लम को मतलब सोच सोच के बढ़ाने से अच्छा है उसका सोल्यूशन ढूंढें। थर्ड रोल क्या है, प्लानिंग हो गई, फर्स्ट हमने डिसीजन ले लिया, प्लानिंग कर ली। थर्ड नंबर पे investment. Think of starting a cookie business, you spend money on ingredients and tool, hoping people will buy your cookies. अब आप लोग सोच रहे हो कि अगर मुझे कुकी का बिजनेस स्टार्ट करना है तो ऑब्वियस है आपको उसके लिए मनी इन्वेस्ट करनी पड़ेगी, इंग्रेडिएंट्स, टूल लाने पड़ेंगे, लोगों को कुकीज़ चखाने पड़ेंगे, लोग उसको चखेंगे, बताएंगे अच्छे हैं, बिकने लायक हैं, या दुकान बंद कर देनी चाहिए। But if everyone suddenly stop liking cooking, आपने इन्वेस्टमेंट कर दी, एकदम से लोगों ने कहा कुकीज़ बैन हो गई, अब कोई नहीं खाएगा, दैट्स अ रिस्की। इसके अंदर से वो क्या निकलती है, सुंडियाँ बड़ी बड़ी, है ना। So businesses take risk when they invest money. अब डेयरी मिल्क चॉकलेट हम लोग बहुत ज़्यादा खाते थे, तो उसमें क्या था, पीछे, अ, News कितनी बार आई है कि उसमें से ये निकला, उसमें तो क्या है, दैट्स अ रिस्क, ठीक है ना। अब बिजनेस उसने जिसने बनाई है उसने तो इन्वेस्ट कर दिया, बट एकदम से जब नेगेटिव पब्लिसिटी हो गई तो बिजनेस में रिस्क आएगा, अनसर्टेनिटी आई, क्या नेगेटिव पब्लिसिटी एकदम से होगी, उन्होंने कुछ सोचा ही नहीं था कि ये। सो बिजनेसेस क्या करते हैं, बिजनेसेस रिस्क को लेते हैं, वो अपनी मनी को इन्वेस्ट करते हैं इस होप में कि वो ज़्यादा पैसे बना पाएंगे। अब डेयरी मिल्क बनाने वाले ने ये तो नहीं सोचा होगा ना कि मैं इससे अपनी कंपनी डुबा दूंगा या इससे हो जाएगा, बट चलो अभी भी लोग उसको खाते ही हैं। बट कहने का मतलब ये है कि अनसर्टेनिटी कभी भी हो सकती है। कुछ चीज़ें होती हैं, रिस्क होता है, जैसे अगर, अ, मिठाई की दुकान है कोई, अब उसमें ये रिस्क है कि अगर उन्होंने मीठा बनाया है, गर्मी है तो चींटियाँ लगेंगी, मतलब कीड़े लगेंगे, तो लग जाते हैं, वो नॉर्मल बात है। अ, जैसे करियाने की दुकान है उसमें शुगर पड़ी है तो उसमें भी चींटियाँ आएंगी, तो ये नॉर्मल बात है, रिस्क है, पर अनसर्टेनिटी हो सकता है, हम उसको बचाव भी कर सकते हैं। तो ये चीज़ें कुछ होती हैं जिसका हमें ध्यान रखना है और उसका रोल हमें बताना, इसको एलेबरेट करते जाना है कि इसका रोल क्या है कंपनी में एक बिजनेस के डिसीजन को लेने में, रिस्क एंड अनसर्टेनिटीज़ कैसे काम करती हैं, क्या रोल प्ले करती हैं एक बिजनेस के अंदर, ठीक है। ये हो गया हमारा फर्स्ट। उसके बाद अब हम बताएंगे कि इसका utility theory और रिस्क अवर्जन क्या है। Now let's talk about utility theory. This is like a tool जो हेल्प करता है लोगों की about make choices when faced with risk, कि जब उनके सामने कोई रिस्की सिचुएशन आ जाती है तो उन्होंने कैसे रिएक्ट करना है। It is bit like deciding between two desserts when you are not sure which you will enjoy more. तो ये कैसे होता है, जैसे अब रिस्की सिचुएशन है, अब आपके पास तो एक सिचुएशन है कि आप भाग जाओ, एक है उसको फेस आउट कर लो। तो ये जो utility theory है यहाँ पे आपकी हेल्प करेगी आपको डिसाइड करने में कि आपको कौन सा सिचुएशन या कौन सा पाथ चूज़ करना चाहिए जो आपको ज़्यादा इंजॉयमेंट दे के जाएगा। सो यूटिलिटी क्या है? Utility is like a happiness score, कि आपका हैप्पीनेस का स्कोर क्या है। It helps you decide what you like, कि आपको कौन सा डिसीजन लेने पे खुशी मिलेगी। अगर आप प्रॉब्लम को छोड़कर भाग जाते हो तो वो क्या आपको खुशी देगा या लाइफ टाइम आप खुद को कोसोगे, ठीक है। तो ये आपको डिसाइड करने में हेल्प करेगा कि आपको क्या अच्छा लगेगा, क्या आपको तसल्ली देगा, सेटिस्फेक्शन देगा। In business it helps people choose between options. Business में लोगों की क्या हेल्प, कैसे हेल्प करता है कि अगर कोई चीज़ के लिए किसी के पास ऑप्शंस हैं तो उन ऑप्शंस में से किसी को डिसाइड करने में हेल्प करता है, even when there is risk. तो रिस्क तो ऑब्वियस ही बात है यार, बिजनेस है तो रिस्क तो आएगा ही। Second, risk aversion. Imagine you have two choices. यहाँ पे इमेजिन करते हैं हमारे पास टू चॉइसेस हैं, a guaranteed small chocolate bar और a chance to get a big one but also a chance to get nothing. अब एक तो आपके पास ऑप्शन है कि आपको गारंटी है कि एक चॉकलेट बार मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। आपके पास दो चॉइसेस है, पहली क्या चॉइस है कि आपको गारंटीड चॉकलेट बार मिलेगा ही मिलेगा। सेकंड चॉइस क्या है कि आपको बड़ा चॉकलेट बार मिलेगा या कुछ भी नहीं मिलेगा, तो दैट इज अनसर्टेन, जो सेकंड वाला है, सो दैट इज अनसर्टेन कि आपको मिलेगा कि नहीं मिलेगा। If you always pick the guarantee, अगर आपने गारंटी वाले स्मॉल वन को पिक किया होता, लालच नहीं किया, अगर आपने स्मॉल वाले को पिक किया तो आपने लालच नहीं किया, तो आपको ये तो है ना गारंटी है कि वो मिलेगा ही मिलेगा। यू आर रिस्क अवर्स, कि आपके पास अब कोई रिस्क की सिचुएशन नहीं है, रिस्क ही नहीं है, आपको गारंटी है कि वो आपको मिलेगा ही मिलेगा। तो utility theory यहाँ पे आपकी हेल्प करेगी कि figure out which choice make you happier, कि आपको मिलने से खुशी मिलेगी या दोनों में से अगर एक चीज़ नहीं मिली तो आप उदास तो नहीं हो जाओगे। सो आपको गारंटी वाली चीज़ को अगर सिलेक्ट करोगे तो ऑब्वियस है रिस्क बिल्कुल ना के बराबर हो जाएगा। तो रिस्क अवर्जन आपको यहाँ पे चॉइस करने में हेल्प करेगी। अब आप इन दोनों इसके अंदर रिस्क और रिवॉर्ड को जो है बैलेंस कैसे कर पाओगे। In business you want to make choices that give you the best chance of being happy. Business के अंदर अगर आपको चॉइस करनी है कि कौन सा बेस्ट चांस है जो आपको हैप्पी रख सकता है, मेक मनी बना के देख सकता है, और heal avoiding things that could make really unhappy, जो जिन चीज़ों को लूज़ करने से आपको मतलब अनईजी, अनहैप्पी फील होगा तो उनको आप कैसे अवॉइड कर सकते हो। तो इन दोनों के बीच में बैलेंस बनाने में कहीं ना कहीं आपकी मदद करेगा।
So utility theory is like a guide. तो utility theory आपके लिए एक तरह की गाइडेंस का वर्क करेगी दैट हेल्प पीपल, जो लोगों की मदद करेंगे कि डिसीजन लेने में, what, uh, decision by considering what makes them happiest, कि क्या चीज़ उनको हैप्पी कर रही है, specially when there uncertainty and risk involve होता है बिजनेस की चॉइसेस में। It's like picking the dessert that give you most joy. वही रिपीट लाइनें दोस्तों लिखी हुई हैं, सो आई डोंट थिंक कि आपको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है। बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है, तो आप लोग इसको जितना एलेबरेट कर लोगे उतना अच्छा है। So that's all about today's vedio. I hope आपको अच्छे से क्लियर है दोस्तों। मिलेंगे आप लोगों से हम लोग अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।